जैन सातियों कैसे हैं आप सब लोग उम्मीद करता हूँ सब यह अच्छे होंगे सातियों आज हम बात करने वाले हैं UPBI Entrance Exam 2021 के बारे में कि वो हमारा Entrance Exam 18 जुलाई को है यह तो सभी को confirm है लेकिन अब हमारे Admit Card कब तक जारी होंगे हमारा जो उसके साथ साथ और क्या-क्या दिसानिरदेश हैं सेंटर हमारा कहां पर रहने वाला है तो इन सब सारी चीजों के बारे में हम बात करने वाले हैं तो वीडियो को आप अंतक देखते रिएगा और यदि आपको वीडियो सब्सक्राइब को होने वाला है अब इसके लिए लगभग जो हमारे फूरे उत्तर प्रदेश में लगभग पांच लाग से अधिक फॉर्म भरे गए थे जो कि धाई लाग सीट है उत्तर प्रदेश में और पांच लाग से अधिक फॉर्म भरे गए हैं अब जो हमारे एक्जाम है और 12 जुलाई को 2 सिफ्ट में आपका होता है एक मॉनिंग और एक आपका इवनिंग सिफ्ट है उसमें आपके दो सब्ञक्जक्ट आते हैं और जो इवनिंग वाली सिफ्ट होती है उसमें भी दो subject आते हैं दो-200 नंबर का आपका ये पेपर होता है वहाँ पर मैंने डिटेल वीडियो बनाई हुई है अब आगे बात करते हैं कि admit card कब तक जारी किये जाएंगे लेकिन उससे पहले मैं information आपको दे देता हूं साथियो सक्षम education foundation जो की हर साल scholarship provide कराती है लगबग हर साल लाखों बच्चे इसका फायदा उठाते हैं तो उसके लिए मैंने description box में link दिया हुआ है सक्षम scholarship का तो आप वहाँ पर जाकर आप अपना registration कर सकते हैं उसका कोई भी आपसे साति यो अब बात करते हैं जो आपका entrance exam का to admit card है हो और? ‑‑ और साथ के साथ इस बार जो आपका exam center है जैसे पहले उता ही आपका दूसरी city का to उना सर्टर चला जात था यह इस बार ऐसा नहीं होनने वाल तो इन सब सारी चीज्यों का ध्यान लगना है तो साथियों जिदि आपको अभी भी कोई question है तो आप मेरे से comment box में पूछ सकते हैं मैं जितने जल से जल होगा उसका answer या उस पर वीडियो बनाने की पूरी कोसिस करूँगा तो चलिए साथियों मिलते हैं आप से नेक्ट वीडियो में कुछ नई अपडेट के साथ तब तक के लिए जय हिल जय भारत